हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम लेसन lohe ki lohe ki keel के बारे में पढ़ेंगे। ये बच्चों एक एकांकी है। यहाँ पर बताया गया है कि किस तरह से अगर कोई व्यक्ति अपनी समझदारी से और विवेक से फैसला लेता है, मौके की तलाश रखता है, मौके का फ़ायदा उठाता है, तो किस तरह से उसे सफलता मिलती है और वो सफलता के शिखर पर पहुँच जाता है। तो यहाँ पर, अ, सेठ कुंदन लाल अकेले ड्राइंग रूम में बैठे हुए होते हैं और वो उब रहे होते हैं और उनके दोनों बेटे हैं अतुल और प्रकुल। वो एक और बैठ, एक तरफ बैठकर कमरे में कैरम बोर्ड खेल रहे होते हैं। तो अब अकेलेपन से ऊब जाते हैं सेठ जी और दोनों बच्चों को अपने आवाज़ लगाते हैं। तो सेठ जी बोलते हैं, अरे अतुल प्रकुल कहाँ हो? मतलब अपने दोनों बेटों को आवाज़ नाम लेकर पुकारते हैं कि तुम कहाँ हो। तो फिर अतुल बोलता है कि हम यहाँ हैं पिताजी, कैरम खेल रहे हैं। तो सेठ जी फिर तेज़ आवाज़ में बोलते हैं कि हर समय खेलते ही रहते हो, यहाँ आओ। तो प्रकुल बोलता है, कहिए पिताजी आपका क्या आदेश है? तो सेठ जी बोलते हैं कि कुछ नहीं, यहाँ बैठो। फिर अतुल कहता है कि आज आपसे मिलने कोई नहीं आया क्या पिताजी? फिर सेठ जी कहते हैं, नहीं, कभी-कभी अकेला रहना अच्छा लगता है आदमी को। तो फिर प्रकुल बोलता है, हाँ तो आपने हमें कैसे याद किया? तो सेठ जी कहते हैं, तुम लोग हर समय कैरम ही खेलते रहते हो या कॉमिक्स पढ़ते रहते हो, लगता है तुम्हें कोई और काम नहीं है। तो अतुल बोलता है, नहीं पिताजी, हम स्कूल भी तो जाते हैं, पढ़ने भी तो जाते हैं। तो सेठ जी बोलते हैं, ठीक है तुम स्कूल जाते हो, पढ़ते भी हो, लेकिन ज़्यादातर समय तो तुम खेलने में ही बिताते हो बेटे। तो फिर प्रकुल बोलता है, सभी बच्चे खेलते हैं पिताजी। तो सेठ जी बोलते हैं, नहीं सब नहीं प्रफुल्ल, प्रकुल केवल जिनके पास सुख सुविधाएँ हैं, साधन हैं और जो घर के प्रति निश्चिंत हैं, घर से बेफिक्र हैं, सिर्फ वो ही खेलते हैं। तो अतुल बोलते हैं, खेलते तो गरीब बच्चे भी हैं पिताजी। तो सेठ जी फिर कहते हैं, लेकिन उनके खेल और काम के समय में संतुलन होता है अतुल। कई बच्चे तो अपनी विकट स्थिति के कारण खेल भी नहीं पाते, मतलब उनकी बहुत बुरी स्थिति होती है कि उन्हें खेलने के लिए समय ही नहीं मिलता। तो प्रकुल बोलता है, आप नहीं खेलते थे क्या अपने बचपन में पिताजी? तो सेठ जी कहते हैं, मुझे खेलने का समय ही कहाँ मिलता था। तो अतुल बोलता है, समय मिला क्यों नहीं पिताजी? तो सेठ जी फिर कहते हैं, अच्छा आज मैं तुम्हें अपने बचपन की कहानी सुनाता हूँ, सुनो। तुम लोग नहीं जानते और शायद तुम्हारी माँ भी इन बातों से परिचित नहीं है, मतलब तुम्हारी माँ को भी ये सब नहीं पता कि मैं गरीब घर में पैदा हुआ था। फिर अतुल बोलता है कि फिर आपने इतने मालदार कैसे हो गए पिताजी? तो सेठ जी कहते हैं, वही कहानी तो सुनाने में बैठा हूँ आज, तुम शायद ही विश्वास कर पाओगे कि मैंने कितने अभावों में अपनी बाल्यावस्था के दिन काटे हैं। अभाव मतलब किसी चीज़ की कमी में, कितनी ज़्यादा कमियों में मैंने अपने बचपन के दिन काटे हैं।
तो अतुल कहता है कि दादाजी कुछ कमाते नहीं थे क्या? तो सेठ जी कहते हैं, नहीं अतुल, ये बात नहीं है, उनका देहांत तभी हो गया था। तब देहांत मतलब उनकी मृत्यु तभी हो गई थी जब वो अपनी माँ की गोद में थे। घर में आमदनी का कोई साधन नहीं था। माँ मेहनत मजदूरी करके जो भी पैसे लाती थी उसी से हम दोनों रूखी सूखी रोटी हमें लोगों को मिल जाती थी। तो प्रकुल कहता है, तब आप स्कूल भी पढ़ने नहीं जाते होंगे? तो सेठ जी कहते हैं, पढ़ने तो जाता था बेटे नगर पालिका के एक स्कूल में, पर किताबें खरीदना बहुत मुश्किल था हमारे लिए। तो अतुल कहता है कि तब तो आपको कुछ ना कुछ काम करना पड़ता होगा पिताजी। तो सेठ जी कहता है, हाँ बेटा, फालतू के समय में मैं अपनी माँ का हाथ बटाता था, वो जो काम लेकर आती थी उसमें मैं उनकी मदद करता था। तो प्रकुल कहता है कि फिर आप इतने बड़े आदमी कैसे बन गए पिताजी, क्या व्यापार शुरू किया था आपने? व्यापार मतलब बिजनेस। तो सेठ जी कहते हैं, व्यापार शुरू करने के लिए पैसा कहाँ था हमारे पास। तो अतुल कहते हैं, फिर आपकी स्थिति ऐसे कैसे बदली? तो सेठ जी बोलते हैं, ये तब की बात है जब मैं पंद्रह साल का था। एक दिन अपनी गरीबी के कारण दुखी मन से वो घर से बाहर निकले तो सोचा किसी के यहाँ छोटी मोटी नौकरी कर लेंगे या जो भी काम मुझे मिलेगा वही कर लूँगा। तो क्योंकि माँ की परेशानी अब उनसे देखी नहीं जा रही थी। तो प्रकुल बोलता है, फिर आप कहाँ कहाँ गए काम की तलाश में? तो सेठ जी ने कहा, जल्दी मत करो, सुनते जाओ। घर से निकलकर मैं सड़क पर आ गया। मैंने देखा कि दो लोग आपस में बातें कर रहे हैं, बतियाते जा रहे हैं, मतलब बातें करते हुए चलते जा रहे हैं, और उनकी बातों से उन्हें ऐसा लग रहा था उनके पिताजी को कि वो दोनों व्यापारी हैं और अपनी दुकानों के लिए सामान खरीदने जा रहे हैं। तो अतुल पूछता है कि आपने उनसे नौकरी की बात की पिताजी? तो सेठ जी कहते हैं, नहीं नहीं बेटे, मेरे साथ कोई और घटना घटी। चलते चलते एक व्यापारी ने अपने साथी से कहा कि तुम सड़क के किनारे पड़ी लोहे की एक कील देख रहे हो ना, अगर कोई बुद्धिमान व्यक्ति हो तो इससे भी व्यापार कर सकता है। तो प्रकुल ने कहा, आपने उन व्यापारियों से पूछा कि ये कैसे हो सकता है? सेठ जी ने कहा, नहीं प्रकुल, मैंने उनसे नहीं पूछा। जब वो लोग कुछ आगे बढ़ गए तो मैं पीछे लौटा और मैंने सड़क के किनारे पड़ी वो कील उठा ली और मैं बार बार यही सोचता रहा कि इन व्यक्तियों के कहे के अनुसार इस अकेली कील से व्यापार कैसे किया जा सकता है। तो प्रकुल ने कहा, लेकिन ये बात तो आपने उन्हीं लोगों से पूछी होती पिताजी। सेठ जी ने कहा, नहीं बेटे, आदमी पढ़कर पूछकर तो सीखता ही है, बहुत कुछ अपनी बुद्धिमानी से भी सीख लेता है। तुम धैर्यपूर्वक आगे की बात सुनो। अतुल कहता है, सुनाइए पिताजी, फिर आगे क्या हुआ? तो सेठ जी बोलते हैं कि मैं उस कील को हाथ में लेकर सड़क पर आगे बढ़ता गया। दिमाग में एक ही सवाल चल रहा था कि इस बेकार सी कील से मैं व्यापार कैसे शुरू कर सकता हूँ। तो सर्दियों के दिन थे और गन्ने का सीज़न चल रहा था, लेकिन अतुल बोलते हैं, लेकिन गन्ने के सीज़न का कील से क्या संबंध? तो सेठ जी कहते हैं, उतावले मत बनो, उतावले मतलब जल्दीबाजी मत करो, ध्यान से सुनते जाओ। आगे निकलकर मैंने देखा कि किसान गन्ने से भरी गाड़ी रोके हुए सड़क के किनारे बैठा है और पहिए में कुछ ठोक रहा है। तो मैंने पूछा, क्यों भाई, क्या हुआ जो तुम यूँ बैठे हुए हो? तो अतुल बोलता है, गाड़ी का पहिया टूट गया होगा ना। तो सेठ जी बोलते हैं, नहीं बेटे, किसान ने बताया कि पहिए के धुरे की कील टूट कर गिर गई और पहिए के बाहर निकल आने का खतरा है, तो पास में बाजार भी नहीं है जहाँ से कोई कील खरीद के ले आए। तो प्रकुल बोलता है, तो किसान की समस्या सुनकर आपने क्या किया पिताजी? सेठ जी ने बताया कि वही सब तो बता रहा हूँ, किसान की समस्या सुनकर मुझे व्यापारी की बात याद आ गई कि आदमी बुद्धिमान हो तो एक कील से भी व्यापार करके मालामाल हो सकता है। तो अतुल ने कहा कि आपने किसान को वो कील दे दी होगी बस। सेठ जी ने कहा, नहीं, मैंने किसान से पूछा क्या इस कील से तुम्हारा काम चल सकता है? तो किसान ने कील को देखा और बोला, बिल्कुल चल जाएगा, तुम ये कील मुझे दे दो। यह सुनते ही मेरा बुद्धिमानी एकदम जाग गई। सेठ जी की बुद्धिमानी एकदम से जाग गई और उन्होंने किसान से कहा, ये कील मेरे काम की है, मैं इसे नहीं दूंगा। तो अतुल ने कहा, इस पर तो किसान आपसे नाराज़ हो गया होगा। तो सेठ जी ने कहा, किसान बोला कि तुम जानते हो बालक, बाजार यहाँ से दूर है और मैं गन्ने से भरी गाड़ी अकेली छोड़कर नहीं जा सकता। तुम ये कील मुझे दे दो और पैसे ले लो, तुम बाजार से दूसरी कील खरीद लेना। तो प्रकुल पूछता है कि आपने ऐसा ही किया पिताजी? तो सेठ जी ने कहा, हाँ बेटे, मैंने किसान से कहा कि मैं ये कील दो रुपये में दे सकता हूँ, इससे कम में नहीं दूंगा। किसान ने मुझे दो रुपये दे दिए और कील को पहिए की, की धुरी में ठोक कर गाड़ी आगे बढ़ा ली। फिर अतुल ने पूछा, आपने दो रुपये का क्या किया पिताजी? तो सेठ जी ने कहा, मैं घर से खाली हाथ निकला था, अब मेरे पास दो रुपये थे, पर प्रश्न ये था कि दो रुपये की छोटी सी राशि से मैं क्या काम कर सकता था भला। तो प्रकुल ने कहा, दो रुपये से तो कुछ भी नहीं हो सकता। सेठ जी ने कहा, हाँ, पर अनुभवी व्यापारियों का तो कहना ये था कि बेकार कील बेचकर भी आदमी मालामाल हो सकता है। तो अतुल ने कहा, लेकिन आपने उनसे पूछा क्यों नहीं कि कैसे? तो सेठ जी ने कहा, मामला पूछने का नहीं, बुद्धिमानी का था बच्चों। मैंने कुछ देर और सोचा और फिर निश्चय किया कि कल सुबह इन रुपयों के फूल खरीद कर माता के मंदिर के सामने बैठूंगा और यदि श्रद्धालुओं की कृपा हो गई तो दो के दस हो जाएंगे। ये सब सोचते सोचते मैं वे रुपए लेकर उस दिन तो घर आ गया और माँ को कुछ नहीं बताया और रात भर कार्यक्रम बनाता रहा। और सूरज निकलने से पहले ही एक माली से दो रुपए के ढेर सारे फूल खरीद लिए और उन्हें टोकरी में रखकर मंदिर के सामने बैठ गया उनको बेचने के लिए। तो प्रकुल बोलता है, क्या सारे फूल बिक गए पिताजी? तो सेठ जी कहते हैं कि हाँ, वे फूल बहुत अधिक अच्छे थे, ताज़े थे, तो साथ के साथ ही बिक गए और श्रद्धालुओं ने मोल भाव भी नहीं किया, मुंह मांगे पैसे दे दिए उनको। अतुल बोलता है, तो इन पैसों से आपने फिर कौन सा व्यापार किया पिताजी? तो सेठ जी ने कहा, मैं जल्दबाजी में नहीं पड़ा, पहले कई हफ्तों तक फूल बेचता रहा और फिर फूलों के साथ साथ मैंने प्रसाद रखना भी शुरू कर दिया। इस तरह मेरा धंधा चलने लगा। तो प्रकुल बोलता है, मंदिर के सामने आपने दुकान बना ली होगी। तो सेठ जी ने कहा, नहीं, दुकान नहीं बनाई, फड़ लगाकर बहुत समय तक बैठा रहा। फड़ मतलब जो दुकान के सामने पट्टा बिछाकर बैठ जाते हैं बेचने के लिए फूलमाला। तो जिन दिनों माता का मेला लगता था उन दिनों प्रसाद और फूलों की बहुत बिक्री होती थी। तो धीरे धीरे मेरे पास काफ़ी पैसा इकट्ठा हो गया, माँ को भी आराम मिला और घर की रोटी भी आराम से चलने लगी। तो अतुल बोला, लेकिन अब तो कपड़े का बहुत कारोबार है आपका। तो सेठ जी ने कहा, हाँ, इस व्यापार तक पहुँचते पहुँचते मुझे बीच में बीच बीच में कई और धंधे करने पड़े, कई और काम करने पड़े। तो प्रकुल पूछता है कि जैसे कौन कौन से व्यापार? तो सेठ जी कहते हैं, जैसे एक बार बहुत तेज़ आंधी आई और सड़क पर बहुत से पेड़ गिर गए, तो मैंने उनका ठेका ले लिया, इस लकड़ी को ईंधन और फर्नीचर में बेच दिया, तो अब इतना पैसा हो गया कि मैं कपड़े की दुकान कर सकूँ। तो प्रकुल बोला, अब तो शहर में कपड़े की सबसे बड़ी दुकान आपकी है, लोग आपका सम्मान भी करते हैं। तो अतुल बोलता है, ये तो ये उस छोटी सी कील का चमत्कार हुआ पिताजी। सेठ जी बोलते हैं, नहीं बेटे, कील का नहीं, उस वाक्य का जो व्यापारी ने अपने साथी से कहा था। आदमी यदि बुद्धिमान हो तो एक कील से भी व्यापार करके मालामाल हो सकता है। तो बच्चों, ये एकांकी गिरिजा शरण अग्रवाल जी ने लिखी है। इस एकांकी में आपने क्या देखा कि बच्चों, यदि कोई व्यक्ति अपने भीतर छुपी हुई किसी भी प्रतिभा से, किसी भी टैलेंट को अगर उपयोग करे तो वो ज़रूर सफलता प्राप्त कर सकता है। तो हमें अपने जीवन में हमेशा अपनी बुद्धिमानी से और विवेक से काम लेना चाहिए और अपने अंदर जो हमारे अंदर प्रतिभा छुपी है उसको ज़रूर से प्रयोग करना चाहिए। तो ये था बच्चों इस कहानी में। Thank you.